हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में circuit का trecing करना जानेंगे। तो ये सेटअप बॉक्स का पावर बोर्ड है। तो circuit कोई सा भी हो, बड़ा हो या छोटा हो, वो डीसी हो या एसी हो, उससे मतलब नहीं है। कोई भी बोर्ड हो, कोई सा भी circuit हो, तरीका सेम रहेगा। तो देखिए कैसे circuit का trecing किया जाता है। तो circuit का trecing कब ज़रूरत पड़ता है, जैसे कि कोई नया circuit आपके हाथ में आ जाता है जिसके बारे में आपको नॉलेज नहीं रहता है, तो उस circuit को पहले हम लोग trecing करते हैं और समझते हैं कि कौन कंपोनेंट के द्वारा सप्लाई कहाँ पे पहुँचा हुआ है, तो उसको पहले समझना पड़ता है। तो इसी को Circuit trecing कहते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करने के लिए पहले circuit को समझना पड़ता है और उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप circuit को चेक करते हैं। तो यही आज की वीडियो में जानेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या करना रहता है कि ये दो पॉइंट है, तो यहाँ पे हम एसी 220 वोल्ट इन करते हैं, तो यहाँ से सप्लाई हमारा शुरू होता है। अगर मान के चलिए कि यहाँ डीसी का सप्लाई होगा तो प्लस या माइनस बारह वोल्ट दिया रहेगा, अगर एसी है तो न्यूट्रल और फेस दिया रहेगा। तो trecing सेम करेंगे, circuit डीसी हो या एसी हो उससे मतलब नहीं है, तरीका सेम रहेगा। तो देखिए यहाँ से ये दो पॉइंट है, तो इसको पीछे की तरफ उलट लेंगे। तो देखिए ये दो जो पॉइंट है, ये यहाँ एक पॉइंट है और एक यहाँ पॉइंट है, तो ये दो पॉइंट हो गया। तब इसकी एक पॉइंट को पहले trecing करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो ये पॉइंट लगा हुआ है, सोल्डिंग किया हुआ है, यहाँ से ये मोटा सा प्रिंट दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ से और यहाँ पे ये फ्यूज लगा हुआ है, देख रहे हैं। तो ये फ्यूज के सहारे हमारा सप्लाई यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे फ्यूज के द्वारा आके यहाँ पे एक सोल्डिंग है, तो यहाँ पे कोई कंपोनेंट लगा होगा। तो यहाँ पे देखिए ये कॉयल लगा हुआ है जिसका एक टर्मिनल यहाँ पे है और दूसरा टर्मिनल ये दूसरा वाला पॉइंट है, जहाँ से ये प्रिंट के सहारे इस टर्मिनल में इसी कॉयल का दूसरा टर्मिनल यहाँ पे है। तो पहले चलते हैं कि ये एक ये वाला, तो यहाँ से ये प्रिंट यहाँ पे आया फ्यूज के द्वारा और यहाँ इस टर्मिनल से होते हुए और ये प्रिंट यहाँ आगे बढ़ जाता है। तो यहाँ पे देखिए एक कंपोनेंट लगा हुआ है, ये कंपोनेंट आपस में ही न्यूट्रल और फेस में लगा हुआ है, यहीं छोड़ देना है। अब इससे यहाँ आगे चलना है कि अब देखना है कि ये और ये पॉइंट, ये कॉयल का जो है वो देखिए इसका ये पॉइंट यहाँ आ जाता है और ये यहाँ आ जा रहा है। तो ऐसे करके सप्लाई हमारा यहाँ से यहाँ आना चाहिए और यहाँ से यहाँ आना चाहिए। तो बीच में कहीं भी कोई कंपोनेंट अगर शॉर्ट हो जाता है तो हम उसको कैसे पता करते हैं कि ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं और उसको पता करते हैं। तो यहाँ पे जैसे इस ये सप्लाई जो यहाँ से ये कॉयल जो लगा हुआ है अगर सही रहेगा तो हमारा सप्लाई यहाँ आना चाहिए न्यूट्रल फेस। अब देखिए ये ईसी को अभी तक ये एसी यहाँ तक पहुँच रहा है। अब एसी को ये डीसी में बदलने के लिए ये चार bridge rectifier बनाया हुआ है डायोड का।
तो हमें यहाँ से डीसी मिलेगा। तो देखिए कंडेंसर में आपको पता है, पहले वीडियो आप देखे होंगे कंडेंसर का तो पता होगा ये वाला जो पट्टी होता है वो माइनस का होता है और ये बिना पट्टी वाला प्लस होता है। तो देखिए यहाँ से और यहाँ से प्लस आउट हो रहा है, जो कि यहाँ कंडेंसर के प्लस पॉइंट में आ गया और यहाँ से ये दोनों पॉइंट से, ये दोनों पॉइंट से कंडेंसर के माइनस में। तो यहाँ अब हमें डीसी मिलना चाहिए। यहाँ तक एसी में चेक करना है, एसी के रेंज में चेक करना है। उसके बाद यहाँ जैसे bridge rectifier डीसी में बदल दिया तो अब हमें डीसी के रेंज में यहाँ से चेक करना है। तो अब देखिए कि ये यहाँ से कंडेंसर, ये बड़ा वाला कंडेंसर जो वोल्टेज को फिल्टर करेगा तो उसको फिल्टर करके और यहाँ से ये प्रिंट ऐसे करके घूम के यहाँ पे आया हुआ है। तो यहाँ पे एक कंपोनेंट लगा होगा, देखिए। तो यहाँ पे भी एक कंडेंसर लगा हुआ है, तो यहाँ से यहाँ कंडेंसर लगा हुआ है। उसके बाद ये प्रिंट यहाँ पे आके और ये दोनों आईसी के पिन में इन हो गया। और ये यहाँ से एक कंपोनेंट लगा हुआ है, ये पीएफ लगा हुआ है, वो यहाँ से और यहाँ इस पॉइंट में लगा हुआ है। और ये सप्लाई यहाँ से आके और ये ट्रांसफार्मर में इन हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक पीएफ लगा हुआ है। तो ये जो काम करता है क्या कि ये अगर शॉर्ट हो जाए तो आपके सेट टॉप बॉक्स के बॉडी में करंट आने लगता है। तो इसको ओपन कर दें तो करंट नहीं आएगा, पिक्चर क्वालिटी पे थोड़ा थोड़ा असर पड़ता है, लेकिन करंट आना बंद हो जाएगा। तो ये वही काम करता है कि ये शॉर्ट अगर हो जाए तो हमारा करंट यहाँ से डायरेक्ट ये डीसी वाले सप्लाई में, जैसे कि ये प्राइमरी सेक्शन है और ये सेकेंडरी सेक्शन है, तो इसके बीच में बिल्कुल देखिए अलग है, तो ये यहाँ पे आ जाता है। तो ये कंपोनेंट शॉर्ट हो जाए तो हमारे सेट टॉप बॉक्स के बॉडी में करंट आने लगता है। अगर मेटल बॉडी है तो करंट आने लगेगा, फाइबर है तो, तो कोई बात नहीं, वो जहाँ पे हम ऑडियो वीडियो लगाते हैं वहाँ तक करंट आएगा, और मेटल बॉडी है तो पूरी बॉडी में करंट आने लगता है। तो ये कंपोनेंट शॉर्ट हो जाए तो वो दिक्कत आती है। उसके बाद ऐसे ही हमारा न्यूट्रल और फेस यहाँ आईसी से घूम के और यहाँ पे आ जाता है। तो अब ये सारा कंपोनेंट हमारा काम करता है, जिसके कारण अब सप्लाई हमें यहाँ से जो वोल्ट चाहिए मिलने लगता है। जैसे कि देखिए यहाँ पाँच वोल्ट ग्राउंड, चौबीस वोल्ट, बारह volt ground, three point three volt, ये सेम इसके आसपास ही वोल्टेज आना चाहिए। एक्यूरेट नहीं मिलेगा लेकिन थोड़ा ही कम ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा अंतर है तो कहीं डिफेक्ट होगा। तो ऐसे ही circuit का trecing करना रहता है। तो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही चेक करते हुए आते हैं और जो कंपोनेंट जहाँ का भी ख़राब है वहाँ से हम उसको निकाल के और चेक करते हैं और सप्लाई को चेक करते जाते हैं। तो पहले ऐसे trecing कर लेंगे और हम हर प्रिंट को trecing करते हुए आएंगे इस तरीके से।
और बीच में जब कोई कंपोनेंट ख़राब होता है तो उसको चेक कर लेते हैं। अगर आईसी पे शक है, इलेक्ट्रॉनिक्स में एक बात याद रखिएगा कि कभी-कभी शक पे भी सामान को चेंज करके देखा जाता है, ऐसे चेक करने पे पता नहीं चलता circuit में, तो उसको चेंज करने से सही हो जाता है। तो इस तरीके से circuit का trecing करते हुए और कंपोनेंट को चेक करेंगे। तो ऐसे ही circuit का trecing किया जाता है और कंपोनेंट को चेक किया जाता है। तो circuit का स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही चेक करते आएंगे। तो मान के चलिए कि जब हम circuit को trecing कर लेते हैं तो फिर चेक कैसे करेंगे, जब यहाँ पे हम एसी इन देंगे दो सौ बीस वोल्ट, तो अब हमें चेक करना रहेगा कि यहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए। अगर यहाँ वोल्टेज नहीं आ रहा है तो आपका मेन लीड ख़राब हो सकता है। अगर यहाँ वोल्टेज आ रहा है तो अब हमें यहाँ से ये फ्यूज के आगे इस पॉइंट पे और यहाँ से प्रिंट आया इस पॉइंट पे, तो ये दोनों पॉइंट पे आना चाहिए। अगर ये दोनों पॉइंट पे अगर सप्लाई नहीं आ रहा है तो हमारा ये फ्यूज कटा हुआ हो सकता है। ये कंपोनेंट अगर शॉर्ट हो जाता है तो ये दोनों पे बीप की साउंड आएगी, तो बीप की साउंड नहीं आना चाहिए। अगर बीप की साउंड आ रही है तो समझिए कि ये शॉर्ट है, ये कंपोनेंट शॉर्ट हो जाता है, तो बार-बार आपका ये फ्यूज कट जाएगा। जब भी फ्यूज कटा हो तो आपको पतली वायर लगाना है, क्योंकि मोटी वायर लगा देंगे तो circuit में आगे दिक्कत आ जाएगी। तो ये पतली वायर लगाना है ताकि अगर आगे शॉर्ट है तो ये फ्यूज कट जाए, पतली वायर रहेगी तो वो कट जाएगी। तो पतली वायर लगाना है। उसके बाद यहाँ पे अगर वोल्टेज आ जाता है तो अब हमें एसी यहाँ पे और यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है, क्योंकि इसके सहारे ये जो कॉयल है इसके सहारे वोल्टेज हमें यहाँ आना चाहिए। अगर यहाँ आ रहा है तो ये कॉयल ठीक है, नहीं आ रहा है तो ये, ये पॉइंट अगर ओपन हो जाए या इस ये दोनों पॉइंट में कॉयल जो लपेटा हुआ रहता है ओपन हो जाए तो हमें यहाँ सप्लाई नहीं मिलेगा। तो इसको यहाँ और यहाँ मल्टीमीटर को बीप की रेंज में रख के और चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ सप्लाई मिल जाता है तो अब bridge rectifier यहाँ डीसी वोल्ट में बदल देगा। तो यहाँ और यहाँ डीसी वोल्ट मिलना चाहिए, तो यहाँ और यहाँ डीसी वोल्ट मिल रहा है तो समझिए कि ये सारा कंपोनेंट हमारा सही है। अब यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से ट्रांसफार्मर में इन हो रहा है और यहाँ से ये ऐसे आईसी में होते हुए और यहाँ से ये, ये भी ट्रांसफार्मर में इन हो जा रहा है। तो इस तरीके से circuit का trecing करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। अब इधर भी वैसे ही चेक करना है। यहाँ से देखिए, अब यहाँ से ये ट्रांसफार्मर से जो भी यहाँ निकल रहा है तो यहाँ से इस पॉइंट से देखिए डायोड लगा हुआ है, ये डायोड चेक कर लेंगे। अगर सप्लाई यहाँ नहीं आ रहा है तो ये डायोड ख़राब हो सकता है। अगर ये सप्लाई नहीं आ रहा है तो ये डायोड ख़राब हो सकता है यहाँ से यहाँ। तो ऐसे करके और हम उस कंपोनेंट को चेक करते हुए और आगे बढ़ते जाएंगे और जहाँ पे जो भी दिक्कत होगा इस तरीके से हम उसको सही कर लेंगे। तो Circuit trecing करने का मतलब यही होता है कि स्टेप बाय स्टेप वो सप्लाई किस कंपोनेंट से होके और आगे बढ़ रहा है उस कंपोनेंट को चेक करते हुए चलेंगे। तो ऐसे ही Circuit का trecing किया जाता है। तो Circuit का trecing करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से एसी Circuit हो या डीसी Circuit हो, Circuit कोई सा भी हो, ऐसे ही trecing करते हैं और स्टेप बाय स्टेप कंपोनेंट को चेक करते हुए और आगे बढ़ते जाते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।